अभी देश के परदान मंत्री मोधी साब का बियान आया, जिसमें उन्होंने प्रतिपक्ष के नेता शिरी रहुल गांदी जी ने जो लोगसभा में भाशन दिया, उस पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा, कि इस चैल्डिश, कि ये बालबुती, और ये हिंदुओं पर जो है टिपनी की गई, कि मुझे उनके और तमाम भारतिय जन्ता पार्टी के जो नेता हैं, जो रहुल गांदी जी के भाशन पे इस तरह की टिपनियां कर रहे हैं, एतराज है। पूरे देश ने उनका भाशन सुना, और प्रतिपक्ष के नेता बनने के बाद ये उनका पहला भाशन था। पूरे देश में लोगों ने उनके भाशन को पसंद किया, और उन्होंने बड़ी बेबाकी से, और बड़ी आतम विश्वास से, अपनी बात जो है, देश की जन्ता के इस मुख रखे। और मुझे समझ नहीं आता कि परधान मंत्री जी को कहां कमिया नजर आई, उन्होंने जो भी टिपणी की, कोई भी टिपणी उनकी किसी भी धर्म के खिलाफ नहीं थी। उन्होंने हिंदू धर्म का उधरन दिया, उन्होंने इसलाम धर्म का, सिक धर्म का, जैन धर्म का, सिक धर्म का, उन्होंने एक बात कही, कि किसी भी धर्म में हिंसा को जगा नहीं है, अहिंसा पर्मो धर्म, और कोई भी धर्म जो है अहिंसा को प्रेरित नहीं करता है सभी धर्म जो है आपसी बाहेचारे आपसी सद्वाओ की बात करते और जहां तक हिंदु धर्म की बात है हमारा सुनातन धर्म है बहुत महान है हम तो वसुदेव की बात करते हैं कि पूरा विश्व जो है एक परिवार है और अगर पूरा विश्व एक परिवार है तो कहीं भी आपसी द्वेश बाहुना की बात नहीं आती है मुझे लगता है राउल गांदी जी की टिपनी को उन्होंने तोड़ बरूर कर पेश करने का प्रियास किये भारतिय जनता पार्टी हो राष्टी स्वेम से संग हो कोई भी हिंदू धर्म के ठेकेदार नहीं हिंदू धर्म एक संस्क्रित है जो आपसी सद्वाव बाईचारे में विश्वास रखता है लेकिन पिछले काफी समय से देश में एक सांपरदाइक महौल एक सांपरदाइक दुरूवी करने का जो है प्रियास चल रहा है उस प्रियास को देश की जनता ने पिसंद नहीं किया और चार सो पार की बात करने वाली भारतिय जनता पार्टी आज सरकार चलाने के लिए अपने जो गटबंदन के सदसे उन पे निर्वर और ये हताशा आप परधान मंत्री जी के चेरे पे साब तौर पे देख सकते और रहुल जी ने जो कहा उस सदन की कारवाई से निकाल दिये गए ये भी गलत है क्योंकि मैंने स्वेम पूरा भाषन देखा कारवाई मैंने सुनी जो दूसरे भारतिय जनता पार्टी के नेता हैं उनकी टिप्रियां भी बड़ी आपती जनक रही हैं अनुराग ठाकर जी का मैंने सुना बड़ी आपती जनक थी लेकिन सदन की कारवाई से रहुल जी के भाषन को के अंश कुछ अंश उनको निकालना अपने आप में एक अलोगतांत्रिक गदम है कॉंग्रेस पार्टी देश की एकता अखंडता धर्म निर्पेक्षा मैं विश्वास रखती है इन्ही सिधानतों के साथ हमने देश में अज़ादी की लड़ाई लड़ी इन्ही सिधानतों के साथ जब जब भी हमारे सरकारे रही हमने देश को आगे ले गया देश ने तरक्की की और मुझे लगता है कि एक मजबूत विपक्ष की भुमी का देश की जनता देखने वाली और जो पिछले दस वर्षों में जो मनमर्जी चली रही, जो तानाशाही चली रही, आज परतिपक्ष की तरफ से मजबूत जवाब जो है सरकार को मिलने वाला है और हमें विश्वास है कि रहूल गांदी जी ने जिस परी पक्वाता के साथ मुद्दों को रखा है और आने वाले समय में देश में बढ़ती हुई में गाई, बेरोजगारी, कानून विवस्ता, भरष्टाचार हैं मुद्दें इन पे वो मजबूती से अपना पक्ष जो है लोकसवा में रखेंगे, अभी जो नीट में हुआ, किस तरह से पूरा देश हैरान रह गया, आपकी जो प्रिक्षा प्रणाली है, उसे आज देश की जनता का विश्वास उठता नजर आ रहा है, इस तरह के बहुत सारे मुद् और मुझे लगता है कि आने वाले समय में इन मुद्दों को विपक्ष बड़ी मजबूत ढंक से रखेगा, और अगर देश में लोकतंतर को मजबूत करना है, लोकतंतर को जीवित रखना है, तो मुझे लगता है कि विपक्ष की आवाज में दम होना चाहिए, और रहुल ग इस भूमेका को निभाएंगे इस बात का मुझे पूरा विश्वास और कोई स्टेट से जुड़ा मुद्दाव सर्फ सिजन चरम पर है और सरकार ने उनिवर्सल काटन को लागू करने का निने किया है लेकिन जो बागवाने उनके पास वह पहले से ही जो प्रोणा काटन बता हुआ है उसका वो प्रयोगनी कर पा रहे है तो ऐसे में वो रहत की मांग कर रहे है आपने बहुत अच्छा स्वाल पूछा है मुझे भी काफी बागवानों के फोन आए एक बहुत अच्छा निर्णय सरकार ने लिया जो बहुत बरसों से किसानों और बागवानों की मांग थी कि युणिवर्सल काटन पर चलन में आना चाहिए और इस बरस से युणिवर्सल काटन पर चलन में आ रहा है लेकिन कुछ हमारी जो बागवान है खिसान है उनके पास स्टॉक पड़े तो मेरी आज ही बागवानी मंतरी श्री जगज सिंग नेगी जी से बात हुई मैंने उनके स्मुक इस मांग को रखा कि जो पेंडिंग स्टॉक है इस बार सरकार इजाज़त दे कि वो जो परानी पेटियां घरों में पड़ी हैं इजाज़त मिले कि इसान बागवान अपना सेब मार्किट में बेज सकते हैं लेकिन जो सीलिंग है वो बीस किलो की सकती से र तोट जो है केवल इस वर्श के लिए होनी चाहिए और जहां तक मैनुफ़ेक्ट्रिंग की बात है किसी भी मैनुफ़ेक्ट्रिंग कंपनी को युनिवर्सल काटन के लावा दूसरे काटन को बनाने की अजाज़त नहीं होनी चाहिए मारकिट में बेचनी की बिल्कुल एक पॉजिटिव एक सकार अत्मक निर्णे जो है किसानों और बागवनों के हक में लेगी और दूसरा मैं ये भी कहना चाहूंगा कि अभी मेरी HPMC के अधिकारियों से बात हुई अगले एक हथे के अंदर जो है यूनिवर्सल कार्टन जो है उपलब्द होगा और थोड़ा सं है वो भी जारी कर दिये और जो है जास्ट वेट है ये लिस्ट जो है तीन तारिकों मतलब जारी हो चुकी है और इसमें साथ तरह की अलग शरेणिया है और जिसके अलग-अलग रेट है और बड़े वाजिव रेट है और ये जो रेट है ये तीन तारिक से अपलीकेबल है और जल्दी ही एक हथे के अंदर मार्किट में यूनिवर्सल कार्टन जो है उपलब्द होगा और सभी सेंट्रों पे जो सानों और बागवानों को मिलेगा और एक मांग मैं आपके जर्ये सरकार से भी मेरी अधिकारियों से भी बात हुई है क्योंकि पिछले वर्ष का नुभाव हमारे सामने है क्योंकि जिस तरह से मौसम की लगातार जो है प्रतिकूलता बनी है ये साल गर्मी बहुत जादा निर्देश दी हैं जो भी पी डब्लूडी के आला दिकारी हैं उनको इस बात को सुनिशित करना पड़ेगा कि तमाम जो सड़कें वो खुली रहें और कई जगा पे मेरे ध्यान में बातें आई हैं कि कलवट बंद हैं क्योंकि अगर इस तरह बंद रहे तो बहुत ज्याद से निपटने के लिए पी डब्लूडी भी भागते आ रहे और क्योंकि जब सेब सीजन योवन पे होगा तो बरसाथ भी योवन पे होगी क्योंकि आपने देखा होगा कि पिछले वर्ष भी इतनी आपदाई सड़कें बन थी फिर भी सरकार ने इस बात को शुनिशित किया क कि एक पेटी जो है मार्केट तक पहुँचे और इस बार भी हमें पूरी उमीद है कि हमारे अधिकारी जो है इस बात को सुनिशित करेंगे कोई भी सड़क बंद नहीं रहेगी और किसानों और वागवनों का सेफ जो है वो मार्केट तक पहुँचेगा रटोर जी तीन जगा उप्चनाओ हो रहे हैं आब भी कई फिल्ट पे भी हाई नहीं किये और क्यास की कुए नहीं नहीं मैं बिलकुल नालागड था और नालागड में मैंने जंसभा को भी संबोदित किया और पत्तर कारवारता भी की और तीनों जगा पे कॉंग्रेस पार जो है ये उप्चनाओ जीतने वाले हैं क्योंकि ये उप्चनाओ अन्यवशक रूप से जनता पे थोपे गए हैं और इसलिए प्रदेश की जनता ने इसे पसंदनी किया और आपने देखा होगा कि जो छे उप्चनाओ हुए उसमें भी चार जगा पे कॉंग्रेस पार्टी जो है जीत के आई है और मुझे उमीद है कि इन तीन उप्चनाओं में भी कॉंग्रेस पार्टी इस वक्त जो है भेतर सीती में सर मुवन देखा जाता है सेव सीजन के समय कोल्ड स्टोरिज में सेवों के डंप कर दिया जाता और जब रेट जाते हैं उसके बाद उन्हें निकाला जाता तो कहीं नहीं नुक्सान बागवानों को मिलता तो उसके कोई चेक रहे हैं देखे आपका स्वाल भी बड़ा वाजब है क्योंकि स्टोर पे कोल्ड स्टोर में सेव रखने का एक ही उदेश्य होता है कि आफ सीजन में उस सेव को जो है निकाले और मार्केट में बेचे ताकि किसानों और बागवानों को अच्छे दाम मिले लेकिन पिछले वर्ष का अनुभव हमारा बहुत बुरा रहा जिस तरह से विदेशों से जो अवैद रूप से सेव भारत वर्ष में आया और खासकर अफगानिस्तान के रास्ते इरान और तुर्किये का सेव जो है देश में आया उससे हमारे दाम बहुत ज़्यादा गिर गे और जो कोल्ड स्टोर म सेव रखा था वो औने पौने दामों में जो है भिका और हमने पिछले वर्ष भी सरकार से मांग की थी इस वर्ष भी हम सरकार केंदर सरकार से यह मांग करते हैं कि अवैद रूप से जो सेव विदेशों से आ रहा है उस पे अंकुश लगाया जाए क्योंकि इस मामले को हमन बार बार उठाया और पिछले विदान सवा सत्तर में मैंने बड़ी परमुकता से इस मामले को विदान सवा में उठाया था तो कुछ दिन के लिए तो जो विदेशों से सेव आ रहा है उस पे अंकुश लगा लेकिन अब परिस्तितियां बदल गी है और दूसरी बात मैं य जिस बात का दुख है पिछले वर्ष जो है पचास प्रतिशत से गटा के तीस प्रतिशत कर दिया गया जिस कारण भी भार से बहुत जादा सेव आया और हमारे बागवनों को जो है